प्रदेश में फरवरी 2023 में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन होगा और प्रदेश की जो बात होती है वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की, उसमें एक बड़ी भूमिका भी होगी और इसके लिए विदेश में न्योते जाने भी शुरू हो गए हैं। हमारे साथ में समय औद्योगिक विकास मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी जी हैं, उनसे जानते हैं क्या कार्य योजना। मंत्री जी, न्योते जाने शुरू हो गए आप लोग की तरफ से, बहुत जल्द आप लोग के दौरे होंगे, क्या है पूरी कार्य योजना?
देखिए, ग्लोबल इन्वेस्टर समिट उत्तर प्रदेश की औद्योगिक और आर्थिक विकास की दृष्टि से एक ऐतिहासिक और एक अभूतपूर्व साबित होने जा रहा है। आज उत्तर प्रदेश इंडस्ट्री और इन्वेस्टमेंट के लिए बेहद अनुकूल वातावरण तैयार किया गया है, एक बहुत अच्छी परिस्थिति है। हमने विभिन्न राज्यों की, देश के विभिन्न राज्यों की जो पॉलिसी है उसका गंभीर अध्ययन करके एक ऐसी इंक्लूसिव और सस्टेनेबल पॉलिसी बनाई है जो निवेशकों को भा रही है। जैसे ही हमने उस पॉलिसी को जारी किया, कैबिनेट से हमने पास किया, तमाम उत्साह भरे उसके रिजल्ट आ रहे हैं, तमाम लोगों ने उसकी प्रशंसा करी और हमने निवेशकों का भरोसा जीता है। 2017 से 2022 में उत्तर प्रदेश उत्तम प्रदेश बना है। माननीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में, माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में अब सर्वोत्तम प्रदेश बनने की ओर अग्रसर है। निवेशकों का हित हमारे लिए सर्वोपरि है, उनका निवेश सुरक्षित रहे, संरक्षित रहे, ये हमारी जिम्मेदारी है। कानून व्यवस्था पूरे देश के लिए मिसाल है उत्तर प्रदेश की। तो इन्हीं बिंदुओं पर प्रकाश डालते हुए हमने UAE, Japan, Germany, Thailand, Mexico, South Africa, Brazil, Australia, France, Netherland, Belgium, ऐसे कनाडा, सभी के इंडस्ट्री मिनिस्टर को हमने पत्र लिखा है, आमंत्रित किया है और बड़े उत्साहपूर्वक, बड़े अच्छे मतलब ईमेल पे जवाब और बड़ा उत्साह है। निश्चित रूप से ये समिट बहुत ही भव्य और अविस्मरणीय होगी और 10 लाख करोड़ का जो हमारा टारगेट है निश्चित रूप से हम उसको अचीव करेंगे। मैं बताऊं, यहाँ के जो इंडस्ट्रिस्ट हैं, जो मैं कह लूँ कि चाहे वो हल्दीराम हो, कैंटारो हो, डीएस ग्रुप हो, ऐसे जो भी इस तरह के ग्रुप हैं, कोई 2000 करोड़, कोई 5000 करोड़, कोई 10,000 करोड़, कोई 25,000 करोड़, तो लाखों करोड़ के यहाँ और मतलब निश्चित रूप से जो हमारा टारगेट है। और आप देखिए जो देश के बड़े उद्योग घराने हैं, मल्टीनेशनल कंपनियां भी और देश के बड़े उद्योग घराने, टाटा, बिरला, अंबानी, अडानी, ऐसे सारे लोग, एक ऐसा एटमॉस्फेयर तैयार हुआ है, पूरे ज़िले ज़िले में छोटी बड़ी सभी इंडस्ट्री लग रही है और हमारा जो 10 लाख करोड़ का टारगेट है निश्चित रूप से हम इसको अचीव करेंगे।
सर, अभी तो आप लोग का दौरा भी नहीं शुरू हुआ और बताया जा रहा है करीब सवा लाख करोड़ के लिए इन्वेस्टमेंट के प्रस्ताव आ चुके हैं, तो ये प्रस्ताव कैसे आ गए?
देखिए, जब पॉलिसी अच्छी है और पूरी पूरा देश ये देख रहा है कि उनका जो इन्वेस्टमेंट है, जो उन्होंने इंडस्ट्री लगाई, उसको सुरक्षित और संरक्षित करने का काम किया। हम 2017 से 2018 से लगभग 1800 करोड़ रुपए लोगों को इंसेंटिव बांट चुके हैं। तो वो जो सरकार ने कहा उसको करके दिखाया है, बिना किसी जात धर्म मजहब के भेदभाव के जो कहा है वो किया है। सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास और सबका प्रयास सिर्फ नहीं है नारा, यह है उद्देश्य हमारा, ये धरातल पर दिखाई दे, इसके लिए पूरी सरकार काम कर रही है। हमने जो पॉलिसी जारी करी, इसके बाद इससे संबंधित चाहे टूरिज्म की पॉलिसी हो और डिपार्टमेंट की पॉलिसी हो, लगभग 25 और डिपार्टमेंटों ने सेक्टोरियल पॉलिसी जारी करी, उन्होंने भी बहुत आकर्षक पॉलिसी बनाई है। इसलिए देश में बड़ा उत्साह है उत्तर प्रदेश की ओर इन्वेस्टमेंट करने का।
सर, कोई पोर्टल की बात चल रही है कि दो पोर्टल भी लॉन्च होने हैं, लोगो लॉन्च होना है तो मुख्यमंत्री जी करेंगे, 22 तारीख प्रस्तावित है सर,
जी, पोर्टल लॉन्च होना है। जी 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 हाँ, माननीय मुख्यमंत्री जी के कर कमलों से ये सारा कुछ होने जा रहा है।
कब होगा, कहाँ होगा सर?
बाईस तारीख को सुषमा स्वराज भवन,
सर एक चीज़ और
नई दिल्ली।
सर एक चीज़ और जानना चाहेंगे आपसे कि इतना इन्वेस्टमेंट आ रहा है, इतनी योजना है, ये जो पोर्टल है इसके बारे में भी थोड़ा हमारे दर्शकों को बताएं कि और इन्वेस्टर्स तक भी जानकारी जाएगी इससे कि आखिर क्या होगी इस पोर्टल की भूमिका।
देखिए, जो पोर्टल और जो माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय प्रधानमंत्री जी का जो मार्गदर्शन है, उसके नेतृत्व में जो उत्तर प्रदेश ने काम किया है, digital India, digitalisation, faceless, मानवलेस, तो हमने सिंगल विंडो निवेश मित्र पोर्टल बनाया, उस पर करीब तीन सौ, साढ़े तीन सौ तरह की सुविधाएं हम दे रहे हैं। लगभग आठ लाख से ज़्यादा लोगों की हम लोगों ने समस्याओं का समाधान किया। तो ये पोर्टल जो बन रहा है, पारदर्शिता कि आदमी आ, किसी तरह से किसी का हरासमेंट ना हो, इसके लिए पोर्टल बनाए जा रहे हैं। और निश्चित रूप से आज इस आधुनिकता के दौर में कोई घर बैठे ही अगर इंडस्ट्री लगाना चाह रहा है तो उसको कहाँ पीएम गति शक्ति, कहाँ पर उसको मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब है, कहाँ पर हमारा कॉरिडोर आ रहा है, कहाँ पर बिजली है, कहाँ पर पानी है, कहाँ हम लगा सकते हैं, वो सारा कुछ वो अपनी सुविधा अनुसार देख करके चिन्हित करके फिर वो काम कर ले।
विदेश दौरे सर कब से शुरू होंगे? क्योंकि पहले एक शेड्यूल बना लेकिन फिर ये बीच में चुनाव में आप लोग भी व्यस्त हो गए, तो अब कब से दौरे शुरू होंगे?
अब देखिए, जल्दी ही शुरू होगा, जल्दी आपको खबर मिलेगी।
नया शेड्यूल बन गया?
जी जी, बन रहा है, बन गया।
तो ये थे हमारे साथ में नंद गोपाल गुप्ता नंदी जी, जिन्होंने साफ तौर पर बताया कि किस तरह से अगर बात करें ये जो इन्वेस्टर समिट है और जिस तरह से लोगों का इन्वेस्टर्स का रुझान आ रहा है, 10 लाख करोड़ का जो लक्ष्य है उनका दावा है कि बहुत सरल होगा और निश्चित रूप से बहुत जल्द जो दौरे हैं वो भी शुरू हो जाएंगे और खुद मुख्यमंत्री 22 तारीख को इसका लोगो और इससे जुड़े हुए दो पोर्टल भी लॉन्च करेंगे। कैमरा सहयोगी प्रमोद के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।